तो गाइज़ हम रोम्स के रिव्यू तो कंटिन्यू करेंगे ही, बट उसके साथ मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा चैनल के ऊपर, वो है छोटे छोटे इंफॉर्मेशनल अपडेट्स के बारे में, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा काम आएंगे इन फ्यूचर, ताकि आप अपने फ़ोन का अपडेट्स का जो स्टेटस है वो जान सको। कुछ ऐसे छोटे छोटे टॉपिक्स मैं जो है इंक्लूड करने की कोशिश करूँगा आपसे, एंड आई होप आपको ये सब चीज़ें यहाँ पर पसंद आने वाली हैं। ज़्यादा बड़े वीडियोज़ ये वाले नहीं होने वाले। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे HyperOS अपडेट्स के बारे में, जो कि ऑफिशियली आने वाले हैं ग्यारह Xiaomi के स्मार्टफोन्स के अंदर। और ये जो अपडेट्स हैं ये कब आएंगे और कौन से वो डिवाइस हैं, क्या उनका वर्जन रहेगा, वो मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले हम अपनी साइट के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे मैंने इसका पोस्ट वगैरह डाल दिया था। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो सारे ग्यारह स्मार्टफोन्स हैं ना, इनके जो भी HyperOS के आने वाले अपडेट्स हैं जिस भी रीजन में आएंगे वो सारे के सारे भाई Xiaomi UI ने अपने वो Xiaomi का जो ऑफिशियल सर्वर होता है उसके ऊपर यहाँ पर डिटेक्ट किए हैं। तो ये भाई ऑफिशियल आप मान सकते हो। तो सबसे पहले Xiaomi का जो ट्वेल्व टी प्रो है उसमें आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा कुछ one point zero point one point zero name से, और ये एंड्रॉयड फोर्टीन बेस्ड है और इसका जो कोड नेम है वो आप चेकआउट कर सकते हो। और ये यूरोप के अंदर सबसे पहले आने वाला है Xiaomi 12T Pro के लिए। उसके बाद Xiaomi 12 Pro जो कि भाई आ, इंडिया के अंदर भी काफ़ी अच्छे खासे यूज़र्स हैं, और यहाँ पे आपको जो अपडेट मिलेगा ये one point zero point two point zero based होगा और ये भी आपको सबसे पहले यूरोप के अंदर मिल जाएगा, क्योंकि इसकी जो टेस्टिंग है ना वो स्टार्ट हो चुकी है। और यहाँ पे आपको Xiaomi 12 Lite नेम से भी एक डिवाइस मिलता है और इसका भी जो अपडेट है वो one point zero point two point zero के साथ आएगा। और ये वाला जो अपडेट है ये दोनों ही जो है ग्लोबली आएगा और दूसरा आपको यूरोप के अंदर मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला आपको one point zero point two point zero ये ग्लोबली अपडेट मिलेगा और उसके बाद का जो अपडेट है one point zero point one point zero ये आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे यूरोप के अंदर। उसके बाद यहाँ पे आप Xiaomi 13T के अंदर देख सकते हो, यहाँ पे आपको HyperOS का जो अपडेट देखने को मिलने वाला है आने वाली वीक्स के अंदर one point zero point two point zero based होगा और ये ग्लोबली आपको देखने को मिलेगा। एंड्रॉयड 14 बेस्ड है ऑफकोर्स। Xiaomi 13 के अंदर आपको मिलेगा, ताइवान के अंदर सबसे पहले आएगा, उसके बाद यूरोप के अंदर आएगा। जो ताइवान में आपको वर्जन मिलेगा one point zero point one point zero होगा और यहाँ पे जो आपका यूरोप के अंदर होगा one point zero point two point zero होगा। उसके बाद 13 प्रो हो गया Xiaomi का top end high end device और उसके अंदर भी आपको one point zero point three point zero based official Android 14 update मिलेगा, जो कि सबसे पहले यूरोप में आपको आने वाला है। तो आने वाले दिनों में ये जो अपडेट्स हैं ये आपको ऑफिशियली मिलेंगे। एंड जो Redmi Note 12 Pro 4G phone है उसमें आपको देखने को मिलेगा एंड्रॉयड 13 बेस्ड अपडेट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो HyperOS का एंड्रॉयड 13 बेस्ड अपडेट है। अब जितने भी डिवाइस हैं जिनमें एंड्रॉयड 13 बेस्ड अपडेट आएगा उनमें सब के सब फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे। मेरे पास ये Mi 11X है और इसमें भी एंड्रॉयड 13 बेस्ड आने वाला है। Poco X3 Pro में भी आपको एंड्रॉयड 13 बेस्ड अपडेट मिलेगा, तो इनमें सारे फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे। और Poco F5 Pro है, इसमें यूरोप के अंदर आपको अपडेट मिलेगा one point zero point three point zero का Poco X five five G phone है, उसमें भी आपको एंड्रॉयड 14 बेस्ड अपडेट मिलेगा और ये वाला सबसे पहले ग्लोबली आने वाला है। उसके बाद Poco F five Pro five G के लिए अपडेट वैसे रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है, बट यहाँ पे जो आपको नए वर्जन्स देखने को मिलेंगे ना वो है 1.0.2 का, और ये सबसे पहले ग्लोबली जाएगा, उसके बाद आपको यूरोप के अंदर देखने को मिल जाएगा। ये भी एंड्रॉयड 14 बेस्ड है। और लास्ट में जो हमारा ग्यारहवां डिवाइस है वो है Xiaomi Pad 6, और इसमें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा 1.0.3.0 जो कि यूरोप के अंदर आएगा। उसके बाद 1.0.4.0 जो कि आपको ग्लोबली मिलेगा। एंड इसके बाद जो थर्ड अपडेट है इसका वो आप देख सकते हो 1.0.2.0 जो कि इंडिया के अंदर आने वाला है। और भाई मैं आपको बता दूं कि ये जो अपडेट्स है ना एंड्रॉयड 12 बेस्ड हो या सॉरी एंड्रॉयड 13 बेस्ड हो या एंड्रॉयड 14 बेस्ड, ये 11 के 11 जो devices है ना आपको यहाँ पे जो अपडेट्स है ना इनके अंदर एंड ऑफ जनवरी देखने को मिल जाएंगे, या फिर आप जो है फेब के अंदर भी देख सकते हो। स्टार्टिंग में फेब के आपको होपफुली ये जो अपडेट्स है वो देखने को मिल जाएंगे। अभी वैसे मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर रखा है HyperOS को, जो कि आप देख सकते हो ये सारे के सारे आपको फीचर्स वहाँ पर भी देखने को मिलने वाले हैं। ऐसी स्मूथनेस देखने को डेफिनेटली मिलने वाली है। So that's all for this video. Video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो।